जन्माष्टमी का जो फास्ट होता है वो तो मैक्सिमम लोग रखते हैं इंडिया में, लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप भी जन्माष्टमी का फास्ट रखते हैं तो वो तरीका कौन सा है जिसमें आप एक ही दिन में एक से दो किलो वजन अपना कम कर सकते हैं। और ये ही नहीं, बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं, सिर्फ एक दिन के अंदर अंदर अपनी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। क्या आपको यकीन नहीं हो रहा है? आप कहेंगे कि हमने तो बहुत दिन से फास्ट रखते आ रहे हैं, हर साल रखते हैं, लेकिन हमने तो कभी weight loss नहीं किया, ना हमारी बीमारियां ठीक हुई है। यही तो कारण है कि आपने जो फास्ट किया है वो सही ढंग से नहीं किया है। मैं आज आपको सही ढंग बताने वाली हूँ। अगर इस तरीके से आप फास्ट करते हैं तो एक ही दिन में आपको मैक्सिमम रिजल्ट मिलेगा, आपका वेट भी कम होगा, साथ ही साथ आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स भी कर पाएंगे, जिससे आपकी बीमारियों को ठीक करने में भी आपको हेल्प मिलेगी। और एक एनर्जी आपके अंदर जो बनी रहनी चाहिए वो कैसे बनी रह सकती है पूरा दिन बिना कुछ खाए पिए, और क्या चीज़ें ऐसी है जो कि आपको खानी चाहिए उस फास्ट के दौरान, जिससे आपकी एनर्जी तो भरपूर रहेगी लेकिन जो आपका वेट है वो एकदम घटेगा। और क्या-क्या एक्टिविटी आपको शामिल करनी चाहिए उस दिन, वो सारा कुछ मैं डिटेल में आपको समझाने वाली हूँ। जब आप एक पिछली रात को खाना खाते हो वहाँ से लेके और नेक्स्ट जब आपने फास्ट रखा उस दिन और उसके नेक्स्ट डे तक मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगी कि क्या-क्या खाना है, कैसे वो फास्ट करना है और क्या-क्या प्रक्रिया आपको पूरे दिन में निभानी है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, मैं Suman Chauhan, certified dietitian, nutritionist, आपकी fitness ट्रेनर। मेरे चैनल Health City में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि जन्माष्टमी का जो फास्ट होता है तो सभी बड़े उत्साह से मनाते हैं और सब लोग इस दिन फास्ट रखते हैं। तो तरीका सही क्या है ताकि जो मोटे लोग हैं वो अपना वेट घटा सके, जो बीमार लोग हैं वो अपनी बीमारियां ठीक कर सके, और सही जो मायना है एक फास्ट रखने का, जैसे ये पर्व मनाया जाता है और हम इंडियंस ज़्यादातर फास्ट रखते ही हैं। मान लिया कोई उत्सव आ गया तो उस पर फास्ट रखना होता है, तो ये जो चीज़ें बनाई गई है, व्रत रखा जाता है, तो क्यों रखा जाता है वो तो आप सबको पता है कि बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए, बीमारियों को ठीक करने के लिए। लेकिन आजकल जिस तरीके से हम फास्ट रखते हैं, क्या वो तरीका सही है? क्या उससे हमारी बॉडी डिटॉक्स हो पाती है? क्या उससे हमें पूरा बेनिफिट मिल पाता है? नहीं। आप कहेंगे कि हमें तो आज तक मिला नहीं, हम तो इतने सारे फास्ट करते हैं, बल्कि कमजोरी आने लगती है। तो सही तरीका जान लीजिए। और ये जो तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ, इस तरीके से इस फास्ट को फॉलो करना, जो ये जन्माष्टमी का फास्ट रखने जा रहे हैं आप, और फिर देखना कि आपकी बॉडी में कितने अच्छे चेंजेस आते हैं, जिससे आप अपना एक से दो किलो वजन भी कम कर सकते हैं आसानी से। आपको यकीन नहीं आता, पहले सुन लीजिए क्या क्या करना है और फिर आपको उसी तरीके से फॉलो करना है। जो ये फास्ट आ रहा है उसी तरीके से अपने फास्ट रखना है। जैसे आप कल फास्ट रखने वाले हैं, अब पिछली रात को आप क्या खाकर सोएंगे, सबसे पहले तो वहां से शुरुआत करते हैं। वो मेन मैटर करता है कि आप क्या खाकर सो रहे हैं।
क्योंकि ये ही आपका पूरा दिन का जो फास्ट आप रखने वाले हैं उसमें उसको आसान कर देगा। फास्ट रखने का जो प्रोसीजर है वो आसानी से आप कर पाओगे, बहुत ज़्यादा वीकनेस आपको फील नहीं होगी। तो आपने क्या करना है, अगर आप रोटी सब्जी खाते हैं तो उसके साथ कुछ भी ऐसी चीज़ ले लेना जिसमें थोड़ा सा प्रोटीन हो, जैसे आठ से दस स्लाइसेस आप पनीर की ले सकते हैं, पनीर भुर्जी बना सकते हैं। अगर आप एग्स खाते हैं, नॉन वेजिटेरियन है, तो आप एक उबला हुआ अंडा ले सकते हैं। अगर आप फिश खाते हैं थोड़ी सी फिश ले सकते हैं। अगर ये सब चीज़ें आप नहीं खा रहे हैं तो थोड़ा सा पनीर ले सकते हैं। पनीर भी आप नहीं खा सकते तो जो काला चना होता है उसको बॉईल कर लीजिए, उसकी चाट बना लीजिए। थोड़ा सा जो कच्ची सब्जियां हैं उनको काट करके डाल लीजिए, जैसे कुकुम्बर हो गया, टमाटर हो गया और प्याज हो गई, जो भी आपके पास कच्ची सब्जियां हैं तो उसका सैलेड बना के खा सकते हैं चने का, या फिर मूंग दाल के थोड़े स्प्राउट ले सकते हैं, या फिर हल्की सी मूंग दाल जो होती है वो हल्का सा उसको उबाल लेना है और उसका अच्छे से चाट बनाना है, कच्ची सब्जियां डाल के वो आप ले सकते हैं। यानी प्रोटीन की क्वांटिटी आपकी ज़्यादा होनी चाहिए। सिर्फ एक रोटी खानी है, थोड़ी सब्जी खानी है। अगर आप एक्टिव पर्सन हो, कहने का मीनिंग ये है काम काज आपके पास थोड़ा ज़्यादा है तो इसलिए आपको भूख ज़्यादा लगती है, तो एक रोटी भी आप साथ में ले सकते हैं। लेकिन अगर ये कहे आप कि चना चाट मैं खा लूँगी तो मैं इतना ज़्यादा काम नहीं करती हूँ तो उससे मेरा पेट भर जाता है, तो सिर्फ आप चना चाट ही खा लीजिए। बहुत ज़्यादा खाने की आपको उस रात को ज़रूरत नहीं कि भर भर के आप खा लें कि तीन चार रोटी खा ली। अब ये मैं क्यों मना कर रही हूँ, ये मैं इसलिए मना कर रही हूँ कि बहुत ज़्यादा अगर आप कार्बोहाइड्रेट उस रात में खाएंगे, बॉडी के लिए सबसे सिंपल फूड कार्बोहाइड्रेट होता है जिसको वो जल्दी से तोड़ती है और आपके खून में भेज देती है ग्लूकोज। ग्लूकोज जहाँ से फैट में कन्वर्ट कर दिया जाता है। एक्स्ट्रा ग्लूकोज जो होता है, क्योंकि वो खून में तो हमारी बॉडी रख नहीं पाएगी, वो फिर नुकसान देगा, बीमारियां पैदा करेगा, इसलिए उसको फैट में कन्वर्ट करने के लिए भेज दिया जाता है जितना भी एक्स्ट्रा ग्लूकोज या एक्स्ट्रा एनर्जी बॉडी के पास आती है। तो इसलिए अगर ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट आप खाएंगे पहले तो वो आपके पास एनर्जी के रूप में स्टोर रहेगा, फिर उसको फैट में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। तो इसलिए जो फास्ट आप करने वाले उसका मैक्सिमम बेनिफिट आपको नहीं मिलने वाला है। तो इसलिए कम खाना है और उसमें प्रोटीन ऐड करना है और एक चीज़ और एक चम्मच फैट ऐड करना है। आप प्रोटीन ऐड करने से क्या होगा, देखो ये ऐसा फूड है जिसको बॉडी धीरे धीरे तोड़ती है। जो प्रोटीन और फैट हो गया ये दोनों बॉडी में धीरे धीरे टूटेंगे और बॉडी के अंदर धीरे धीरे से एनर्जी रिलीज करते रहते हैं, जिससे लंबे टाइम तक हम एनर्जेटिक तो रहते हैं, भूख कम फील होती है। ये चीज़ें फैट में कन्वर्ट एकदम से नहीं हो पाती। अगर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आप प्रोटीन खा रहे हो तब कहीं जाकर ये फैट में कन्वर्ट होगा, लेकिन अगर सीमित मात्रा में आप ये चीज़ें ले रहे हो तो इससे आपकी एनर्जी बरकरार रहेगी, चाहे लंबे टाइम तक आप भूखे रहें। तो इसलिए मैंने बोला है थोड़ा प्रोटीन लेना है, एक चम्मच घी लेना है और अगर फिर भी भूख आपकी बाकी बचती है तो एक रोटी सब्जी आप खा सकते हैं। बस इतना ही खाना है। आपका रात का डिनर हो चुका है।
अब ये आपको सात से आठ बजे के बीच में कर लेना है। इसके बाद आपने कुछ नहीं खाना है सिवाय पानी पीना है। जब आपको पानी की प्यास लगे तो आप पानी पी सकते हैं। रात को आप आराम से सो जाए, अच्छी नींद ले। अब बहुत सारे लोग ये भी मान्यता रखते हैं कि जब फास्ट रखना होता है तो उससे पहले सुबह के वक्त तीन या चार बजे उठ के कुछ ना कुछ नाश्ता लेना होता है, जिससे लंबे टाइम तक या तो हम फास्ट अच्छे तरीके से कर सकते हैं या फिर अपना ही देखो वो सबका एक अलग तरीका होता है रखने का। कुछ लोग खाते हैं सुबह उठ के, तो हम लोग तो नहीं खाते हैं। जब से मुझे पता चला कि रात के वक्त कुछ भी नहीं खाना चाहिए तब से मैंने बिल्कुल भी कुछ नहीं खाया, चाहे मुझे कितना ही लंबा फास्ट रखना हो जाए। तो इसलिए मैं आप सबको भी बोल रही हूँ, उस टाइम पे आपने क्या करना है, अगर आप उठते हैं तीन से चार बजे तो कुछ भी नहीं खाना है। हाँ, एक से डेढ़ गिलास नॉर्मल टेम्परेचर का पानी, गर्म करके भी नहीं पीना, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी पीना है ताकि आप हाइड्रेटेड रहे, बहुत ज़्यादा आपको प्यास की फीलिंग भी ना हो। उस टाइम आपने पानी पी लेना है और पी के फिर से सो जाना है। आपकी नींद बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, छः से सात घंटे की जितनी अच्छी नींद लेंगे उतनी ही कम भूख आपको लगेगी, उतनी ही कम वीकनेस आपको फील होगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा काम नहीं है तो छः बजे के अराउंड आपने उठना है, अपने डेली की रूटीन फॉलो करने हैं। अब आपको पानी भी नहीं पीना क्योंकि आपका फास्ट शुरू हो चुका है। आप सात बजे के अराउंड या साढ़े सात या कुछ भी आपको ऐसा काम होता है कि आठ बजे तक आपको वो काम करना होता है, जब भी आपको समय मिला सुबह के टाइम, तो आपको एक चीज़ करनी है, या तो आधे घंटे की आप वॉक करके आ जाएं अगर आप वॉकिंग पसंद करते हैं। अगर वॉकिंग पसंद नहीं करते हैं तो आप घर में ही दस से बारह मिनट की जॉगिंग करिए हल्की स्पीड में। बहुत हाई इंटेंसिटी वाली एक्सरसाइज कोई भी आपको नहीं करनी है, ना तो रस्सा कूदना है, ना जंपिंग वाली एक्सरसाइज करनी है, ना ही कोई रेजिस्टेंस ट्रेनिंग करनी है, ना ही कोई वेट ट्रेनिंग करनी है। मैं आपको जो बता रही हूँ वही करना है। क्या करना है, एक नॉर्मल स्पीड में जॉगिंग करनी है, दस मिनट की या बारह मिनट की। मैंने बहुत सारी वीडियोस में बताई हुई है कि जॉगिंग कैसे की जाती है, वो आप कर सकते हो अगर घर में ही रहते हैं, नहीं तो आप आधे घंटे की वॉक करके आ सकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है। अब आप कहेंगे अच्छा फास्ट रख रहे हैं तो फिर भूख लगेगी उसके बाद, इसलिए हम कुछ भी नहीं करते। ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अगर आप थोड़ी सी भी एक्सरसाइज करते हैं तो उससे आपकी बॉडी की जो एक्स्ट्रा कैलोरी पड़ी हुई थी, जो पिछला खाना आपने खाया हुआ था वो बॉडी ने स्टोर करके रखा हुआ है, उसका यूज़ अभी तक नहीं कर पाई है, तो वो यूज़ कर लेगी क्योंकि बॉडी को उस टाइम पे एनर्जी चाहिए। तो जब एनर्जी की खपत करनी शुरू करेगी तो उस एक्सरसाइज के दौरान वो कैलोरी भी यूज़ हो जाएगी। अब बारी आती है आपके फैट की। दिन भर आपने भूखा रहना है लेकिन आपकी बॉडी को तो एनर्जी चाहिए। अब बॉडी कहाँ से एनर्जी लेगी? अब आपके फैट को तोड़ेगी। अब बारह बजे तक आपको पानी भी नहीं पीना है, अपनी बॉडी को डिटॉक्स होने देना है। अब बारह या साढ़े बारह बजे के बाद आप सिंपल पानी पियेंगे। आप सिंपल पानी के बाद आपको बहुत सीवियर भूख भी लग रही होगी। अब आप कहेंगे कुछ खाने पीने के लिए मिल जाए, क्योंकि इतना लंबा रख नहीं पाते, कभी रखा नहीं है, जिन लोगों ने रखा नहीं है तो उनके लिए बता रही हूँ। तो उनको क्या करना है कि चार से पाँच बादाम लेने हैं, छिलका उतार देना, भिगोए हुए बादाम लेने हैं।
एक अखरोट की गिरी लेनी है और उसके साथ में एक टुकड़ा आपको ड्राई कोकोनट लेना है, सूखा नारियल जो होता है वो लेना है एक टुकड़ा। इतने साइज़ का आप ले सकते हैं जितना मेरा हाथ देख रहे हैं, इतने साइज़ का आप ले लीजिए। और पानी पीने के पंद्रह मिनट बाद ये खाना है, एकदम से पानी पीने के बाद तुरंत खाने मत लग जाना, पानी को भी थोड़ा नीचे जाने देना है। फिर इसको चबा चबा के खाना है। इसके बाद एक कप आपने चाय बनानी है। जो लोग चाय पीने के शौकीन हैं वो चाय पी सकते हैं, जो कॉफ़ी पीना चाहते हैं वो कॉफ़ी पी सकते हैं, लेकिन अपनी कॉफ़ी में दूध नहीं डालना है। अगर दूध डाल रहे हैं तो हल्का दूध डालिए, बहुत ज़्यादा दूध ऐड ना करें। सिर्फ दूध दूध से चाय ना बनाएं, सिर्फ दूध दूध से कॉफ़ी ना बनाएं। अगर चाय में दूध डालना चाहते हैं तो उसमें ज़्यादा पानी रखें, कम दूध की मात्रा रखें। अगर कॉफ़ी में भी दूध डालना चाहते हैं तो ज़्यादा पानी की मात्रा हो, दूध की मात्रा कम हो, चीनी बिल्कुल नहीं डालनी है। अब हम क्या कर रहे हैं, देखो अपने फास्टिंग के दौरान हम अपनी बॉडी को ग्लूकोज बिल्कुल नहीं दे रहे हैं, शुगर बिल्कुल नहीं दे रहे, इसी से हमारी बॉडी डिटॉक्स होगी। कुछ ना कुछ कार्बोहाइड्रेट की मात्रा आपके ड्राई फ्रूट्स जैसे नट्स में भी होती है जो मैंने आपको दिया, लेकिन वो बहुत मिनिमम होगी, बहुत ज़्यादा कैलोरी आपकी बॉडी को नहीं मिलेगी। फिर भी आपकी बॉडी, वो जो नट्स मैंने आपको खाने के लिए बताया उसमें प्रोटीन की क्वांटिटी ज़्यादा है, गुड फैट ज़्यादा है, जिससे आपकी एनर्जी बनी रहेगी। इससे आपको भूख भी फील नहीं होगी, लंबे टाइम तक आपकी भूख भी खत्म हो जाएगी। इनको खाने के बाद एक कप आपने बिना चीनी वाला वो चाय पी लेना है। इससे क्या होगा, थोड़ा सा एक्साइटेड भी आप फील करोगे, मतलब आपको लग रहा होगा सुस्त फील हो रहे हैं। किसी किसी का फास्टिंग के दौरान बीपी लो हो जाता है तो उनका बीपी लो भी नहीं जाएगा। तो ये चीज़ें आप अच्छे से खा लें। अब आपको अपना फास्ट जो है वो जारी रखना है, इसके बाद कुछ भी खाना पीना नहीं है पाँच बजे तक। अब पाँच बजे क्या करना है, जिन लोगों को ज़्यादा तेज़ भूख लगती है, जिन लोगों का एकदम से बीपी लो हो जाता है या शुगर लो हो जाता है, उन लोगों के लिए बता रही हूँ, नहीं तो जो लोग फास्टिंग को जारी रख सकते हैं वो जारी रखें। अब पाँच बजे क्या करना है कि अगर फिर से भूख लग गई तो पहले तो एक गिलास पानी फिर से पी लेना है। पानी पीने के बाद अब आप चाहें तो चाय ले सकते हैं, जिनको चाय की क्रेविंग्स ज़्यादा होती है वही बिना चीनी वाली चाय या कॉफ़ी ले सकते हैं, बहुत थोड़ी, बस 100 एम एल के अराउंड, जिनको कॉफ़ी पीने की आदत है। कुछ लोगों को आदत नहीं है तो आप एक काम कर लेना, थोड़े से मखाने लेने हैं, उसको घी के अंदर रोस्ट करना है और उसके साथ सिर्फ ग्रीन टी, एक कप ग्रीन टी लेना है, बस इसके सिवाय कुछ भी नहीं लेना है। मखाने इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि थोड़ी सी उसमें फाइबर की क्वांटिटी होती है, थोड़ा सा हमने घी में रोस्ट कर दिया तो उससे गुड फैट भी आपको मिल जाएगा, जिससे आपकी एनर्जी बनी रहेगी। और आपकी उसके लिए बता दूं कि जो हम घी मैं आपको बता रही हूँ, अब आप कहेंगे कि घी भी आप दे रहे हो तो घी खा सकते हैं। घी के अंदर कोई कार्बोहाइड्रेट नहीं होता, प्रोटीन नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ फैट होता है जो आपकी बॉडी को एनर्जी देने का काम करता है। ये एकदम से आपके पेट के अंदर जाके वैसे डाइजेस्ट नहीं होता, ये आपकी एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। इससे आपकी एनर्जी बरकरार रहती है, लेकिन बॉडी डिटॉक्स होती रहती है। अब ये लेने के बाद फिर से अपनी जो फास्टिंग है उसको जारी रखना है, कुछ भी खाना पीना नहीं है, पानी भी नहीं पीना है, क्योंकि हम ऑलरेडी अच्छे मात्रा में पानी पी चुके हैं। ग्रीन टी में भी पानी था और एक गिलास पानी पिया वो भी पानी था, तो बॉडी भी हाइड्रेट हो चुकी है। अब कुछ भी नहीं लेना है। अब रात के 12 बजे जब हमारा फास्टिंग खोलने का वक्त आता है तो तब मायने रखता है आप ऐसी क्या चीज़ ले जो कि आपका weight loss भी कर पाए, बहुत ज़्यादा हैवी भी ना हो और जिससे आपका पेट भी भर जाए। तो उसके लिए सबसे अच्छा है कि एक कप आपने दूध लेना है, गर्म दूध करना है, उसके अंदर चीनी नहीं मिलानी है। या तो अगर आपके घर में मतलब ऐसा कुछ चौलाई वगैरह नहीं है तो आप ड्राई फ्रूट्स के साथ कुछ बादाम ले सकते हैं, अखरोट ले सकते हैं, किशमिश भी ले सकते हैं, 3-4 किशमिश, और उसके साथ दूध पी के, गर्म दूध पी के आप आराम से सोने चले जाइए। ये आपकी बॉडी को एनर्जी भी देगा, अच्छी नींद भी देगा और बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं होगा। आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने रोटी बनाई, चावल बनाए, तो उसका फ़ायदा जो फास्टिंग का आपकी बॉडी को मिलने वाला है वो रात में आप गड़बड़ कर देंगे, क्योंकि रात के समय एक तो बॉडी जो खाना खाती है उसको अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पाती, तो रात के समय ही गड़बड़ हो जाएगी, पूरा दिन का फास्टिंग का जो बेनिफिट आपको मिलना चाहिए वो नहीं मिलेगा। तो दूध पी के आप सो जाएं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं दूध के साथ कुछ मिठाई वगैरह हो जाए तो मैं आपको बताती हूँ कि सबसे बेस्ट मिठाई कौन सी है। एक काम करना है, ये चौलाई है, जो चौलाई के लड्डू आपने ज़रूर खाए होंगे फास्टिंग के दौरान, बनते ही बनते हैं। अगर मीठे का क्रेविंग्स नहीं हो रही तो दूध में ओनली जो चौलाई होती है, भुनी हुई फूली हुई चौलाई होती है, उसको दूध में डाल के पी लेना है, फीके दूध को ही। अगर फिर भी आपका मन करे कि नहीं लड्डू ही खाना है तो इतना छोटा लड्डू आपने दूध के साथ लेना है, इतना छोटा देखिए, और उसमें बहुत कम चीनी होनी चाहिए। मैं तो ये कहती हूँ कि जगरी का लड्डू बनाए आप, जो जगरी पाउडर होता है उसका लड्डू बनाए तो अच्छा होगा। इतना ही लड्डू लेना है, इससे बड़ा नहीं लेना है। और दूध के साथ खा करके सो जाना है, उससे भूख भी नहीं लगेगी और आराम से नींद आएगी। अब अगला ये है, जिन लोगों को दूध सूट ही नहीं करता, दूध पीना पसंद नहीं करते, वो क्या खाएं? तो आप एक काम कर लेना, जो सवा राइस होते हैं यानी सामक के राइस जो नवरात्रों में खाए जाते हैं, उसमें बहुत कम कैलोरी होती है और अच्छी मात्रा में फाइबर होता है, न्यूट्रिएंट भी अच्छी मात्रा में होते हैं, बहुत हल्के होते हैं वो पाचन के लिए, मतलब जल्दी से वो डाइजेस्ट हो जाते हैं। तो वो सामक राइस आपने लेने हैं। अब इनको पकाने की विधि जान लीजिए। बहुत सारी सब्जी आपने लेनी है, यानी जो भी सब्जी आपके पास है, टमाटर है, प्याज है, मतलब जो भी आप खाते हैं फास्टिंग के दौरान। अगर टमाटर खाते हैं टमाटर डाल लेना है, शिमला मिर्च है, लौकी है आपके पास, जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो सब्जी उसमें ऐड करनी है। और एक जैसे खिचड़ी बनाते हैं, वो आपने खिचड़ी बनानी है पतली सी, बहुत कम राइस डालने हैं। 2-4 मूंगफली की गिरी, जो भीगी हुई मूंगफली है वो भी आप डाल सकते हो, उससे आपको प्रोटीन मिल जाएगा। अगर मूंगफली नहीं डालना चाहते तो मत डालिए। अगर आपके घर में फ्रेश दही है तो थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा आप कर्ड भी ले सकते हैं। अगर रात को आप दही खाना पसंद नहीं करते, बहुत सारे लोगों को सूट भी नहीं करती, तो आप एक काम करिए, एक कप गर्म दूध ले लीजिए और एक छोटी कटोरी जो मीडियम साइज की रहती है वो आप वो सामक की खिचड़ी ले लेंगे और उसमें आधा चम्मच घी डालेंगे, सौ एम एल दूध लेना है, गर्म दूध के साथ आप उसको खा के सो जाएंगे। वो अच्छी भी रहेगी, डाइजेस्ट भी करेगी और weight loss में आपकी हेल्प भी करेगी और उसमें बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट भी आपको नहीं मिल पाएगा जो कि फैट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये खा के आप सो जाना है। अब सुबह उठना है, सुबह उठने के बाद आपको क्या करना है कि फिर से वही रूटीन फॉलो करना है। उठिए, फ्रेश होने जाइए और 10 मिनट की जॉगिंग ज़रूर करिए। इससे क्या होगा, जो रात को आपने कैलोरी खाई थी वो आसानी से आप उसका यूज़ कर लेंगे। अब जब आपने जॉगिंग कर ली है, पानी पी सकते हैं, बाकी कुछ नहीं खाना है। फिर अपना वेट चेक करना है और उसके बाद ही अपना जब फर्स्ट मील जो आप लेंगे, सबसे पहले तो वेजिटेबल जूस लेना है, जैसे लौकी का जूस हो गया, कुकम्बर, टमाटर, इन सब का जूस लेना है। उसके आधे घंटे बाद एक फ्रूट से शुरुआत करनी है। फ्रूट के अंदर फाइबर होता है, लेकिन हाँ फास्टिंग के दौरान आप फ्रूट भी नहीं लेंगे। वो मैंने इसलिए मना किया है क्योंकि फ्रूट के अंदर बहुत सारा कार्बोहाइड्रेट होता है, मीठा होता है, चाहे वो फ्रक्टोज की फॉर्म में ही क्यों ना हो, लेकिन जब आप मीठा खाते हैं, कुछ भी मीठा अगर आप खा रहे हैं तो उससे आपका वेट घटना यानी कि फैट तोड़ने का जो बॉडी का काम होता है वो बॉडी बंद कर देती है, क्योंकि बॉडी को किसी ना किसी रूप में ग्लूकोज मिल जाता है, चाहे वो फ्रक्टोज की फॉर्म में ही क्यों ना हो, बॉडी उसको भी ग्लूकोज में कन्वर्ट कर लेती है और अपना जो फैट होता है उसको तोड़ना बंद कर देती है कि नहीं मुझे तो एनर्जी मिल गई, बस हो गया मेरा, तो रहने दो, उसको स्टोर करके रखो। तो इसलिए अगर आप ग्लूकोज, मीठा, कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं खाते हैं तो आपकी बॉडी आपके फैट को तोड़ने लग जाती है और इस एक ही दिन में आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल जाएगा अगर आप इस तरीके से फास्ट करते हैं। तो उम्मीद है आपको पता लग गया होगा कैसे आपको फास्ट करना है, क्या-क्या आपको खाना है। तो आप इसी तरीके से करिए और मैक्सिमम बेनिफिट पाइए और अपने फ्रेंड्स को या अपने परिवार के जो फैमिली मेम्बर हैं उन सबको ये चीज़ बताइए। उम्मीद है आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। आप लाइक शेयर भी करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।